Hello friends, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लेविकल के बारे में, ठीक है। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्लेविकल की ऑस्टियोलॉजी के बारे में। देखिए, सबसे पहले देखते हैं कि ऑस्टियोलॉजी क्या होती है। ऑस्टियोलॉजी देखिए क्या होती है, साइंटिफिक स्टडी ऑफ बोन, यानी किसी भी बोन की अगर हम साइंटिफिक स्टडी करते हैं तो वो हमारा जो है ऑस्टियोलॉजी कहलाती है। ठीक उसी प्रकार हमारी हमारी बॉडी में जितनी भी बोन्स पाई जाती हैं उन सबको हम एक एक करके पढ़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो बोन्स है जो सबसे पहले बॉडी में पड़ी जाती है वो हमारी है क्लेविकल। क्लेविकल सब फर्स्ट बोन होती है जो हमारी ओसिफाई होती है। तो क्लेविकल से ही हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखिए, क्लेविकल एक long tubular and somewhere S shaped bone है। जो हमारी क्लेविकल है वो कैसी है, एक लॉन्ग बोन है और समवेयर एस शेप की, एस एस के शेप की आकार की जो है हमारी वो होती है, ठीक है। Situated horizontally in our body, ये हमारी एक ऐसी बोन है जो हमारी बॉडी में क्या सिचुएटेड होती है, हॉरिजॉन्टली सिचुएटेड होती है, ठीक है। अब दूसरा पॉइंट है कि it transmit weight of upper limb to the sternum. जो हमारे अपर लिम्स का वेट होता है, यानी जो हमारे हाथों का वेट होता है, वो हमारा ट्रांसफ़र करती है ये स्टर्नम में, ठीक है। Situated immediately above the first rib, जो हमारी फर्स्ट रिब होती है हमारी बॉडी में, उसके जस्ट ऊपर क्या है ये प्रेजेंट होती है। Has cylindrical part called shaft and two ends, lateral and medial end, ठीक है। क्योंकि ये लॉन्ग बोन है इसीलिए इसमें क्या होता है, एक सिलेंड्रिकल पार्ट होता है जिसको हम शाफ्ट बोलते हैं, और उसके जो एंड होते हैं दो, जिनको हम बोलते हैं मीडियल एंड और, और लेटरल एंड, ठीक है। अगर हम इसकी बात करें एंड्स की, तो एंड्स देखिए सबसे पहले इसके कौन कौन से हैं। क्लेविकल हैज़ टू एंड्स, इसके दो एंड्स होते हैं, लेटरल एंड और मीडियल एंड। जो हमारा लेटरल एंड है उसको हम एक्रोमियल एंड भी बोलते हैं, और जो हमारा मीडियल एंड है उसे हम स्टर्नल एंड भी बोलते हैं, क्योंकि ये एक्रोमियल प्रोसेस के साथ आर्टिकुलेट होता है और ये मीडियल एंड जो है स्टर्नम के साथ आर्टिकुलेट होता है, ठीक है। जो हमारा लेटरल एंड है वो it articulate with acromion process of scapula to form acromioclavicular joint, यानी कि ये क्या करता है, हमारा एक्रोमियन प्रोसेस होती है स्कैपुला के साथ, ठीक है, और उसके साथ ये आर्टिकुलेट होता है और हमारा जो जॉइंट बनता है बनता है वहाँ पर एक्रोमियोक्लेविकुलर जॉइंट, और जो स्टर्नम के साथ आर्टिकुलेट होता है वहाँ पर बनता है हमारा स्टर्नोक्लेविकुलर जॉइंट, ठीक है, मीडियल एंड जो वहाँ पर आर्टिकुलेट होता है। ये इसके एंड थे। अगर हम इसकी बात करें शाफ्ट की, ठीक है, जो क्लेविकल का शाफ्ट होता है वो हमारा दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, ठीक है, एक लेटरल वन थर्ड और एक मीडियल टू थर्ड। जो लेटरल वन थर्ड है वो हमारा फ्लैटेंड वाला पार्ट होता है, और जो हमारा मीडियल टू थर्ड है वो हमारा थोड़ा सा हल्का सा राउंडेड पार्ट होता है। अगर हम इसके अब देखिए, क्योंकि ये दो पार्ट्स में डिवाइड है इसीलिए इसको जो है दो दो पार्ट्स में इसको कवर करेंगे। तो दोनों पार्ट्स के बॉर्डर और सरफेस पढ़ेंगे और लेटरल वन थर्ड के भी अलग से पढ़ेंगे बॉर्डर और सरफेस, और जो हमारा मीडियल है, मीडियल वाला पार्ट है, उसकी भी हम बॉर्डर सरफेस अलग से पढ़ेंगे। अगर हम बात करें लेटरल वन थर्ड की, तो उसमें जो सरफेस की बात करें उसमें दो सरफेस होते हैं हमारे, एक सुपीरियर सरफेस होता है और एक इंफीरियर सरफेस होता है। जो सुपीरियर सरफेस है वो हमारा जो है फ्लैट होता है और रफ होता है, और जो इंफीरियर सरफेस है वो फ्लैट होता है और उसमें एक रिज पाई जाती है जिसको हम ट्रेपीजियस, ट्रेपीजॉइड रिज बोलते हैं, जहाँ पर हमारी ट्रेपीजियस मसल अटैच होती है। ठीक है, अगर हम बात करें इसके बॉर्डर की, जो हमारा लेटरल वन थर्ड है उसके बॉर्डर की अगर बात करें तो इसमें दो बॉर्डर होते हैं, एक होता है हमारा एंटीरियर बॉर्डर और एक होता है पोस्टीरियर बॉर्डर। एंटीरियर जो बॉर्डर है वो हमारा कनकेव होता है, यानी कि जो फ्रंट साइड है वो हमारा कैसे होगा, कनकेव होगा, और जो पोस्टीरियर बॉर्डर है वो हमारा हमेशा कॉन्वेक्स होगा और थोड़ा सा थिक होगा। जो हमारा कनकेव वाला एंटीरियर बॉर्डर है वहाँ पर हमारी मसल अटैच होती है डेल्टॉइड, और जो हमारा कॉन्वेक्स वाला पार्ट है पोस्टीरियर बॉर्डर उस पर हमारी मसल अटैच होती है ट्रेपीजियस। ठीक है, अगर हम इसकी बात करें मीडियल टू थर्ड वाले पार्ट की, तो इसमें जो सरफेस है वो हमारे चार होते हैं, एंटीरियर, पोस्टीरियर, सुपीरियर और इंफीरियर। ठीक है, जो एंटीरियर सरफेस है वो कॉन्वेक्स होता है, जो पोस्टीरियर सरफेस है वो स्मूथ होता है, और सुपीरियर सरफेस रफ होता है और इंफीरियर सरफेस भी रफ होता है। अगर इसकी बात करें हम बॉर्डर की, तो बॉर्डर देखिए, इसके बॉर्डर भी जो हैं तीन होते हैं, एंटीरियर, पोस्टीरियर और इंफीरियर। जो एंटीरियर बॉर्डर है वहाँ से हमारा ओरिजिन होता है पेक्टोरलिस मेजर, एक मसल होती है उसका वहाँ से ओरिजिन होता है। ठीक है, ये इसकी थ्योरी थी। अब इसको डायग्रामेटिकली देखते हैं कि क्लेविकल जो है उसका डायग्राम कैसा दिखता है। ठीक है, ये यहाँ पर मैंने एक क्लेविकल बनाई हुई है, ये देखिए, ये इस टाइप से कुछ हमारी क्लेविकल होती है। ठीक है, तो ये वाला पार्ट देखिए, इसको जो है हमने क्या बताया था, इसके दो एंड्स होते हैं, एक हमारा एक्रोमियन एंड है और एक स्टर्नल एंड है। ठीक है, एक एक्रोमियल एंड है और एक स्टर्नल एंड है। जो ये वाला पार्ट है हमारा, ये हमारे किसके साथ आर्टिकुलेट होता है, स्टर्नम के साथ, और बनाता है हमारा स्टर्नोक्लेविकुलर जॉइंट। ये हमारा एक्रोमियन के साथ आर्टिकुलेट होता है और बनाता है हमारा एक्रोमियोक्लेविकुलर जॉइंट। ठीक है, अब देखिए ये और जो हमने बताया था एक शाफ्ट होता है, ये वाला बीच वाला जो इसका पूरा पार्ट है वो हमारा शाफ्ट है, और ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो रखा है, एक लेटरल वन थर्ड यहाँ से लेकर यहाँ तक और मीडियल टू थर्ड में डिवाइड हो रखा है। ठीक है, अब दे, देखिए अगर आप इस बोन को ऐसे रखते हैं तो ये वाला जो सरफेस है इसका ये क्या है, पोस्टीरियर सरफेस है, यहाँ पर मैंने दिखाया हुआ है पोस्टीरियर सरफेस है, ये एंटीरियर सरफेस है, ये इसका लेटरल वाला पार्ट है और ये मीडियल वाला पार्ट है।
ठीक है? तो यानी कि आप इससे साइड डिटर्मिनेशन कर सकते हैं, क्योंकि जो एक्रोमियन एंड है वो थोड़ा सा फ्लैट होता है और ये जो है ये क्वाड्रिलेटर होता है, जो इसका मीडियल एंड होता है, ठीक है? अब देखिए ये और जो इसका मीडियल टू थर्ड है, मीडियल टू थर्ड यानी कि आपको बड़ा वाला पार्ट जो दिखेगा वो एंटीरियरली कैसा होगा, कॉन्वेक्स होगा, कॉन्वेक्स दिखाई दे रहा है, और जो लेटरल वन थर्ड है वो कनकेव होगा। इसी को अगर हम दूसरे व्यू में देखें तो दूसरे व्यू में ये ऐसी बनेगी, ठीक है। तो जो ये वाला पार्ट्स है इसका ये पीछे चला जाएगा। देखिए ये एंटीरियर हो गया, फिर ऊपर की तरफ ये इधर लेटरल लेटरल वही रहेगा, मीडियल भी वही रहेगा, लेकिन एंटीरियर और पोस्टीरियर बदल जाएंगे, ठीक है। इसमें सबक्लेवियन ग्रूव होता है, कॉर्नॉइड ट्यूबरकल होता है और ट्रेपीजियड रिज होता है, ठीक है।